Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम DB2SQL का एक और फंक्शन कवर करेंगे जो है Round. Round फंक्शन क्या करता है, जो भी आप उसमें as a parameter value provide करोगे ये उसका Round ऑफ कैलकुलेट करेगा। ठीक है, जो भी नंबर होगा डेसिमल में, फ्लोट में, उसका Round ऑफ वैल्यू कैलकुलेट करेगा और उसको रिटर्न करेगा। ठीक है, तो ये ओवरऑल पर्पस होता है Round फंक्शन का। अब हम देखते हैं कि अगर हमारी रिक्वायरमेंट किस तरह की होगी जहाँ पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको पहले टेबल का डेटा दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं एक क्वेरी रन कर रहा हूँ, select star from Sharmit one slash E M P. इस data Sharmit one slash E M P, इस डेटा को अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं अगर यहाँ पे एफ एट करता हूँ, है ना, नेक्स्ट कॉलम के लिए, तो यहाँ पे आपको वैल्यू दिख रही है 1.3 और फिर बाद में कुछ फ्लोट वैल्यूज हैं, है ना। अब हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि हम इसको प्रोग्राम में तो यूज़ करना चाहते हैं पर इसको Round ऑफ करना चाहते हैं। Round ऑफ का मीनिंग क्या हुआ कि अगर जैसे 1.3 है तो ये हो जाए 1, और 1.5 से ज़्यादा है तो वो चला जाए 2 पे, Round ऑफ हो जाए, मतलब हमें डेसिमल में वैल्यू नहीं चाहिए, एग्जैक्ट रेटिंग चाहिए। तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए हम यूज़ करेंगे Round फंक्शन। तो मैंने यहाँ पे एक SQLrpgle प्रोग्राम लिखा हुआ है फंक्शंस नेम से, इसको एडिट करके देखते हैं क्या है यहाँ। तो यहाँ पे सबसे पहले तो वही कांस्टेंट डिक्लेयर किया है हमने, SQL state underscore valid, है ना, और इसमें हमने 5 टाइम जीरोस को स्टोर किया हुआ है। अब हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया जोन डेसिमल टाइप का, जिसमें हम हमारे आउटपुट को स्टोर करेंगे। और यहाँ पे हमने कमिटमेंट को नन पे सेट किया हुआ है। ये नीडफुल नहीं है, मतलब अगर आप सिर्फ रीड कर रहे हो तो उस केस में आप इसको स्किप भी कर सकते हो। ठीक है, फिर हमने यहाँ पे मेन फंक्शन का यूज़ किया। तो फंक्शन कैसे यूज़ होगा, आपको लिखना है exec SQL select round, round हमारा फंक्शन है, रेटिंग। ठीक है, तो क्या होगा, ये Round ऑफ करेगा इसको और इनटू स्टोर करेगा रिजल्ट वेरिएबल में, from Sharmit one slash E M P fetch first row only. इससे क्या होगा, सिर्फ फर्स्ट रो को हमारी फेच कर सकते हैं हम। ठीक है, अब इसके बाद में हम क्या कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे तो ये क्या करेगा, Round ऑफ करेगा उस वैल्यू को और स्टोर कर देगा अपने होस्ट वेरिएबल रिजल्ट में। अब यहाँ से जो वैल्यू आएगी वो क्वेरी से आ रही है, तो क्वेरी को ऑप्टिमाइज करके चेक करना जरूरी है कि वो हमारी वेरीफाई हुई क्या, है ना, वेरीफाई करना जरूरी है। तो यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि अगर SQL state, SQL state underscore valid है, मतलब 5 टाइम जीरोस हैं, तो इसका मतलब क्वेरी प्रॉपर एग्जीक्यूट हुई है, तो हम डिस्प्ले कर देंगे रिजल्ट को, एल्स हम डिस्प्ले करेंगे SQL स्टेट और query ended with an error. ठीक है, और फिर लास्ट में एंड इफ करके INLR को ऑन कर दिया। तो इसको करते हैं सेव, कंपाइल और कॉल। तो यहाँ पे आपको आउटपुट क्या मिल रहा है, 1। 1 क्यों मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो वैल्यू थी वो थी, अगर मैं सिर्फ आपको यही वैल्यू दिखाऊं इस कॉलम की, तो यहाँ पे आपको दिखेगा 1.3 अच्छा अब एक चीज़ करके देखते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं इसको 1.7 कर देते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, एक अपडेट क्वेरी चलाया Sharmit one slash E M P पे, सेट किया मैंने रेटिंग को 1.7, जहाँ पे मेरा फर्स्ट नेम टेस्ट था, मैंने एंटर किया। अब अगर हम प्रीवियस क्वेरी चलाएं तो आपको दिखेगा 1.7, और यही चीज़ अगर हम SQLrpgle प्रोग्राम से कॉल करेंगे तो हमारे को आउटपुट मिलेगा 2। क्यों? क्योंकि इसने राउंड ऑफ कर दिया और उसको नियरेस्ट इंटीजर अप साइड में मूव कर दिया, ठीक है। तो ये होता है राउंड फंक्शन का ये बेनिफिट। सेम चीज़ अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो डायरेक्टली DB2SQL पे। आपको बस यहाँ पे लिखना है राउंड, पैरेंथेसिस लगाना है। तो इस केस में क्या होगा, आप हम यहाँ पे फर्स्ट फर्स्ट नहीं डाल रहे, तो अगर इस कॉलम में और भी वैल्यूज, अभी मैंने नल सेट किया हुआ है, बट अगर यहाँ कोई और वैल्यूज भी होती तो वो भी कन्वर्ट हो जाती, हमारी राउंड ऑफ हो जाती, ठीक है। यहाँ पे हेडिंग अगर आपको ये नहीं चाहिए, कुछ और हेडिंग चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, एलियास का यूज़ कर सकते हो एज न्यू वैल्यू, ठीक है। मैंने इसको कर दिया न्यू वैल्यू, तो यहाँ पे आपको न्यू वैल्यू कितना ये शो करेगा, ठीक है। तो ये था हमारा राउंड फंक्शन। बहुत ही सिंपल सिंटैक्स है, आपको बस अपने पैरेंथेसिस के अंदर इस वेरिएबल को, इस कॉलम को पास करना है जिसका भी आपको राउंड ऑफ कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.